अब पूरे सूबे में बढ़ रहे हैं बिजली संकट को देखते हुए सदर विधाक मनीज जस्वाल ने नियोस बाइसकोप से बात करते हुए सरकार को जम कर खरी खोटी सनाई उन्होंने कहा कि हजारी बाग पूरे जहार्खन में बिजली संकट है हजारी बाग और पूरे जहार्खन में बिजली संकट देखाई दे रहा है लेकिन सरकार का इस पर कोई ध्यान नहीं है गर्मी के बाद बरसात आएगी जिसमें हलकी सी बारिश में गहंटों गहंटे और कई-कई दिनों तक किसी-किसी इलाकों में बिजली गायब रहेगी आज सुबरे सुबरे छे बजे हमको रांची से एक फोन आया मेरे कली थे उन्हीं का फोन था कि वे रात वर रांची में लाइन नहीं रहा अब राजधानी का जब यह हाल हो सकता है तो आप समझ सकते हैं कि कितना बैड मैनेजमेंट से हमारा यह गुजर्रा भी हम बनारस ग आदे जरुवत अगर बिजली की कभी होती है तो वो गर्मी में ही रहता है चोकि गर्मी में एक अडिशनल पंखा का जरुवत हो रहता है तो यह सरकार बिजली के मामले में बिलकुल फेल रही है एक नया प्रोजेक्ट इसने नहीं किया है प्रोजेक्ट बोलने का मतलब को मैं पावर प्लांट से जोड़के नहीं देख रहा हूँ इसको अभी आप देखेंगे बर साथ आ रहा है जरा सतार हिलेगा नहीं कि पूरे पूरा दिन दिन तक जो है वो बिजली बंद होगी वेल्खम तू चाचा मामा थंगल हाँ स्यादकार संजय मिश्रा से बुजारिक्षा है कि वा खाड़े में कूद है और फुर्ट उसको टौफी से नमाज है लगता है समाधी लेली अज़े पुणाए अब पूरे सूबे में बढ़ रहा है बिजली संकट को देखते वे सदर विधाक मानीज जासवाल ने नियूस बाइसकोप से बात करते वे सरकार को जम कर खरी खोटी सनाई उन्होंने कहा कि हजारी बाग पूरे जार्खन में बिजली संकट है लेकिन सरकार का इस पर कोई ध्यान नहीं है गर्मी के बाद बरसात आएगी जिसमें हलकी सी बारिश में गंटों गंटे और कई कई दिनों तक किसी किसी इलाकों में बिजली गायब रहेगी और उस पर से गर्मी में ये एहाल है सरकार क्या कर रही है किसी को कुछ समझ में नहीं आ रहा क्या कुछ कहा उन्होंने सुनाता है हम आपको यह जो पूरा प्रदेश है वही बिजली समस्या से जूज रहा थी आज सुबरे सुबरे छे बजे हमको रांची से एक फोन आया मेरे कली थे उन्हीं का फोन था कि वह रात वर रांची में लाइन नहीं रहा अब राजधानी का जब यह हाल हो सकता है तो आप समझ सकते हैं कि कितना बैड मैनेजमेंट से हमारा यह गुजर्रा भी हम बनारस गए थे कल एक शादी के सिलसले में तो 24 hours power वहां पर है उपलब देश, गर्मी में भी उपलब देश और जो सबसे जादे जरूवत अगर विजली की कभी होती है तो वह घर्मी मेहीं रहता है चोकि गर्मी में एक एडिशनल पंखा का जरूवत हो रहता है लो तो यह सरकार विजली के मामले में बिल्कुल फेल रही है, एक नया प्रोजेक्ट इसने नहीं किया है प्रोजेक्ट बोलने का मतलब को मैं पावर प्लांट से जोड़ के नहीं देख रहा हूँ, इसको अभी आप देखेंगे बरसात आ रहा है, जरासतार हिलेगा नहीं कि पूरे दिन दिन तक जो है वो बिजली बंद होगी